जय हिंद एवरीबॉडी। आप मेरे पीछे ये एक पिक्चर देख रहे हैं हमारे प्रधानमंत्री की। ये हमारे ही देश के लक्षद्वीप आइलैंड की है। इस पिक्चर में अगर आप देखें तो प्रधानमंत्री जी ने कुछ बोला नहीं है, लेकिन बिना बोले ही पूरे विश्व में एक तहलका मचा दिया, और ऐसा तहलका मचाया कि जगह-जगह बात होनी शुरू हो गई। उस मालदीव का इसके साथ बहुत रिलेशन है, इसीलिए आज मैं आपके साथ इंडो मालदीव रिलेशनशिप के बारे में बात करूंगा, जिसके बारे में पिछले 15 दिन से बहुत ज़्यादा पेपर्स में और हर जगह चर्चा हो रही है। तो सबसे पहले अगर आप इस मैप में देखें तो ये India, Arabian Sea to the west, Bay of Bengal to the east, और ये इक्वेटर के इधर ये आप देखें हल्का सा अगर आपको छोटा सा नजर आता है, this is what is Maldives. आज हम बात इसके बारे में करेंगे और अपने रिलेशंस के बारे में बात करेंगे विद maldives. सबसे पहले लैंड एरिया सिर्फ मात्र 298 किलोमीटर्स। मैं देहरादून से आपसे बात कर रहा हूं, देहरादून डिस्ट्रिक्ट जो है उसमें ऐसे 6 मालदीव आ जाएंगे, तो आप समझ सकते हैं कितना छोटा होगा। पॉपुलेशन सिर्फ 5 लाख, देहरादून की पॉपुलेशन इससे 4 गुना ज्यादा है, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं एरिया कितना है, पॉपुलेशन कितनी है। It's the smallest Asian country. That's इसमें क्या है, 1192 आइलैंड्स हैं which are grouped into a double chain of 26 atolls. Atolls क्या होता है? बेसिकली जब एक आइलैंड सबमर्ज होता है तो उसके जो कोरल्स ऊपर निकलते हैं, they, they form a atoll and in between there is a lagoon. यहां पर ये सारे के सारे 1192 जो आइलैंड्स हैं, they are not inhabited. They less than 200 islands which are actually having semblance of human population. Dispersal कितना है? 90,000 square kilometers of ocean, and it is one of the lowest lying country in the world. सिर्फ मीन सी लेवल से 1.5 मीटर ऊपर है। और जिस तरह से हम जब बात करते हैं, अ, आज एनवायरनमेंट की, ग्लोबल वार्मिंग की, और जिस तरह से सी लेवल बढ़ रहा है, this will be one of the first countries in the world जो कि सबमर्ज हो जाएगा अगर ऐसे ही ग्लोबल वार्मिंग होती रही। This is what is Maldives. अब ये देखिए, ये जो मैं आपको एटोल्स की बात कर रहा था, ये छोटे-छोटे एटोल्स हैं, ये इक्वेटर की लाइन है, इसके नीचे भी एटोल हैं, पर ज्यादातर सारे एटोल ऊपर हैं। And Male which is the capital is here.
अब इससे पहले कि मैं इंडिया मालदीव रिलेशनशिप की बात करूं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि हमें यह समझना चाहिए कि maldives की स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस क्या है। तो let's see once again back to the map. अगर आप अब इस मैप में देखते हैं Maldives, I think the closest two countries are Sri Lanka and India. ये इक्वेटर लाइन है और Arabian Sea, Gulf of Aden, और ये देखिए रेड सी। ये रेड सी वही आगे जाके जो मेडिटेरेनियन सी को यहाँ सुएज कैनाल है जहां से वो मिलती है। ये मिडल ईस्ट का एरिया है जहां से ऑयल इधर से होके रेड सी को के थ्रू मेडिटेरेनियन में जाता है। And bulk of the naval, मतलब सॉरी, जो एयर, सॉरी, जो सीट, जो रूट ऑफ कम्युनिकेशंस है, जो ट्रेड है, वो या यहां से आएगा या केप ऑफ गुड होप, ये जो अफ्रीका इधर आपको नजर आ रहा है, ये यहां से होता हुआ इधर से जाता है। और एशियन सब कॉन्टिनेंट से जो, यानी कि जो हम इधर इंडियन ओशन से जो पैसिफिक ओशन की तरफ जितना भी सी ट्रेड है वो इधर से होके ही जाता है। तो that is why this area becomes important, that is as far as trade is concerned. लेकिन trade is important not only for India, Sri Lanka and Maldives, पर हमारे लिए क्या ज़्यादा इंपॉर्टेंस हो जाती है कि इस एरिया में, अ, जो है अभी चाइनीज इन्फ्लुएंस बढ़ना शुरू हुआ है। और इससे पहले कि मैं नेक्स्ट स्लाइड में जाऊं, मैं आपको कुछ क्वाड के बारे में बताना चाहता हूं। क्वाड क्या है? It's a, it's a alliance of four nations, America, India, Japan and Australia. और इनका मेन एम क्या है कि जो अपना पैसिफिक एंड इंडियन ओशन जो रीजन है, इसमें पीस, स्टेबिलिटी एंड इस रीजन को मॉनिटर करने के लिए है। उस क्वाड के तहत ये जो इंडियन ओशन रीजन है, इसकी जिम्मेवारी जो है वो इंडिया की है। नाउ अगर इसकी जिम्मेवारी इंडिया की है तो we have, have to be a very responsible nation. और इसमें हमें थ्रेट्स क्या हैं हमें वो समझना पड़ेगा। अब आप ये अगर अब आप इस उसके बीच में देखिए ब्लोन अप मैप में, ये maldives है, ये हमारा इंडियन सब कॉन्टिनेंट, ये इंडिया। इसमें अगर हम ईस्ट से शुरू करते हैं, नॉर्थ ईस्ट से, तो हमारा सबसे पहला विशाखापट्टनम का बेस है, नेवल बेस। उसके बाद पोर्ट ब्लेयर जो कि अंडमान आइलैंड्स में है। फिर इधर आ जाएं वेस्टर्न साइड में कोची, कारवार, मुंबई, ये हमारे नेवल बेसेस हैं। अब क्या हो रहा है कि हमें थ्रेट इस समय जो आ रही है वो चाइना से आ रही है। अब चाइना ने क्या किया है? चाइना ने बांग्लादेश में उसका रिफ्यूलिंग का वो है चिटागोंग में, लेकिन उससे ज़्यादा जो हमें डर है वो है कि जो उसने म्यांमार में ये जो सिटवे का जो, अ, जो नेवल पोर्ट है वो उसके ऊपर उसका काफ़ी इन्फ्लुएंस है, यहाँ पर उसकी बेस है। श्रीलंका में तो आप सबको मालूम है हिम्बटोटा में और किस तरह से चाइनीज का इन्फ्लुएंस बहुत बढ़ चुका है। तो ये अगर आप एक स्टार देखते हैं, दूसरा स्टार ये देखते हैं, और उसके बाद इधर ग्वादर। अब ये ग्वादर और ये जब आप इस तरह से देखते हैं बीच में आ जाता है maldives. अगर maldives भी चाइनीज इन्फ्लुएंस में आ जाता है तो आप ये देख रहे हैं ये इस तरह से जब ये लाइन जाती है, इसे हम स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स भी कहते हैं, जो आगे जाके इधर सूडान में जाके खत्म होती है। तो basically China what he wants कि यहां से लेके यहां तक का पूरा जो इन्फ्लुएंस है उसमें उसका इन्फ्लुएंस हो जाए इस एरिया में, और वो कंट्रोल करे और साथ में इंडिया को भी दबाए। हमारा अटेम्प्ट क्या है कि we do not let that happen. इसलिए हमारी जो अपनी बेसिस के अलावा अगर आप देखें तो यहाँ पे मॉरिशस, इधर, अ, सेशल्स और इधर यहाँ पर हमारे लिसनिंग, अ, मॉनिटरिंग स्टेशंस हैं। This is how we are trying to control. And अगर आपने देखा होगा अभी एक, अ, एक जो, अ, शिप थी, जो मर्चेंट शिप था, उसको ये जो, जो मिलिटेंट्स थे वो उसको हाईजैक करना चाहते थे, तो हमारी एक नेवल शिप ने जाके उसको रेस्क्यू किया था। That was in Indian Ocean region. तो अगर आप देख सकते हैं कि ये इसकी इंपॉर्टेंस है और ये हमारा एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस है, और क्योंकि हम एक उभरती हुई ताकत बढ़ के आ रहे हैं तो इसलिए it is important for us that we have governments, we have people who are supporting us, and that is why Mauritius, though a very tiny set of islands, becomes important to us. Okay, अब रिलेशनशिप जो है, इससे पहले कि मैं रिलेशनशिप प्रॉपर पे आऊं, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि हिस्टोरिकली हमने, अ, maldives को कितनी हेल्प करी है और कैसे कैसे हेल्प करी है। We will go back to 1988, जब maldives में एक कू अटेम्प्ट हुआ था और ये जो तमिल मिलिटेंट्स थे ये आए थे and they had attempted a coup. तो उस समय maldives जो कि देखा जाए तो इंडिया के इतने क्लोज था लोकेशन वाइज, प्रॉक्सिमिटी वाइज, लेकिन उसने पहले कॉल किसको किया? अमेरिका को। अमेरिका ने कहा हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम उस टाइम फ्रेम में आपके पास आ सकें। इन्होंने यूके को अप्रोच किया।
इन सब देशों ने क्या बोला कि भाई नेबरहुड में आपके इंडिया है, why don't you ask for their assistance. Reluctantly इन्होंने हमसे हेल्प मांगी। और आप ये देखिए कि जो हमारी पैरा ब्रिगेड जो आगरा में है, वहाँ से एक बटालियन को इमीडिएटली एयरलिफ्ट करके माले में आके सबसे पहले वहाँ का एयरफील्ड को सिक्योर किया और पूरे के पूरा जो ये कू अटेम्प्ट था इसको न्यूट्रलाइज किया। उसके बाद से वहाँ पर हमारी एक मिलिट्री प्रेजेंस रही है, नेवल शिप भी एक रही है इतने समय तक। तो ये जो अभी बात हो रही है रिमूवल ऑफ अपने इंडियन ट्रुप्स, वो उसका बैकग्राउंड यही है कि हमने उस समय सपोर्ट की थी, नहीं तो वहाँ पर हो सकता है तमिल टाइगर्स या तमिल मिलिटेंट्स की जो भी एक वो थी वो यहाँ पर इसको रूल कर रही होती। तो that is how, that was the first thing in 1988। उसके बाद 1990 में we helped in setting up its own institute of technical education, not a very big thing. Let's come to next 2004। जब 2004 की सुनामी आई थी तो यहाँ बहुत तबाही हुई थी और उस समय सबसे पहला कंट्री जिसने आके maldives में हेल्प करी वॉज इंडिया। हमारे खुद हिंदुस्तान में पोर्ट ब्लेयर वगैरह में भी सुनामी का इफेक्ट हुआ था, उसके बावजूद हमने यहाँ आके इनको हेल्प किया। Next 2014, first to help during the water crisis. देखो ये जो छोटे-छोटे आइलैंड्स हैं इनके पास पीने के पानी की प्रॉब्लम रहती है क्योंकि समुद्र के उधर है खारा पानी होता है, तो you have to actually do desalination of the water to get potable drinking water. आप उस पानी को, समुद्र के पानी को पी नहीं सकते। तो इनके जब प्लांट में प्रॉब्लम हुई थी तो हिंदुस्तान ने सबसे पहले एयर से भेजा, फिर बाय शिप भेजा और वहाँ जाके इनको पानी दिया, नहीं तो इनकी पॉपुलेशन वैसे ही पानी के बिना ही मर जाती। 2020 में जब कोविड क्राइसिस हुआ था तो उस समय हमने इनको एड दिया, that's not a big deal, लेकिन हमने जैसे ही कोविड वैक्सीन बनी, हमने 1 lakh Covid vaccine within 96 hours of roll out हमने अपने देश में देनी शुरू करी। इनको भी अपना भाई, छोटा भाई समझ के इनको 1 लाख वैक्सीन भेजा। 5 लाख की पॉपुलेशन में 1 लाख वैक्सीन, आप देखिए कितना इंपॉर्टेंट है वो। और उसके बाद ऑफ कोर्स डेवलपिंग की international airport at the cost of 136 million. इसके अलावा हम millions of dollars of aid भी दे रहे हैं maldives को। तो फिर जब ऐसा कुछ होता है तो सोचना पड़ता है कि ये क्यों हुआ, कैसे हुआ। इसलिए अब जो करंट सिचुएशन है मैं थोड़ा सा उसके बारे में आपको बताना चाहूँगा। देखो, अ, maldives के साथ हमारे relation is like blow hot blow cold, कभी बहुत अच्छे रहे हैं, कभी नीचे रहे हैं। इससे जो पहले जो गवर्नमेंट रिजीम थी दे वर प्रो इंडिया, तो उस करके हमने काफ़ी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट वगैरह भी किया।
और उसके बाद देखो, डेमोक्रेसी में क्या होता है, एक नैरेटिव सेट किया जाता है। जब आप जो, जो भी पार्टी ऑपोजिशन में होती है, अगर वो पावर में आना चाहती है, तो ये जो अभी जो प्रेजेंट, जो प्रेसिडेंट मोइजू है, ये ऑपोजिशन में थे और ये चाहते थे कि हम अभी सत्ता में आए। तो इन्होंने बोला कि भाई हिंदुस्तान के ट्रुप्स यहाँ बैठे हैं, हमारा देश इंडिपेंडेंट देश है, ये ट्रुप्स यहाँ पर क्यों हैं? देखा जाए तो 80-85 तो हमारे वहाँ पे आदमी नहीं बैठे हैं, ऐसा क्या बैठा है? उसके बीच में भी क्या है, हेलीकॉप्टर हैं। ये हेलीकॉप्टर किस लिए यूज हो रहे हैं, आपको जान के आश्चर्य होगा कि ये जो, जो 10,000 स्क्वायर किलोमीटर में जो ये पूरा ये स्प्रेड हो रखे हैं, छोटे-छोटे टापू हैं जिसके बीच में लगभग 190 के आसपास टापू हैं जहां पर ह्यूमन पॉपुलेशन इज देयर। अब वहां कोई अगर कोई बीमार होता है, कुछ होता है, तो वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, उसको माले लेके आना पड़ता है। तो ये हेलीकॉप्टर्स उसके लिए यूज होते हैं। तो बेसिकली उन, उनको ये हेलीकॉप्टर्स उनके एक तरह से मेडिकल असिस्टेंस, कोई अगर नेचुरल कैलेमिटी हो जाती है उसके लिए यूज होने थे। इससे पहले 20 साल तक हमारी एक नेवल शिप वहां पे थी, उनको प्रोटेक्शन दे रही थी। लेकिन क्या होता है, प्रोपोगंडा जब किया जाता है वो सेंटीमेंट्स को हिट करता है। मोइजू जो हैं वो उस सेंटीमेंट को लेके इंडिया आउट का सेंटीमेंट उन्होंने बनाया और वो पिछले साल पावर में आ गए। अब इलेक्शन के दौरान आदमी बहुत कुछ बोलता है, लेकिन वो सब कुछ ही पावर में आने के बाद थोड़ा सा एक आदमी थोड़ा सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी शो करता है और उसके बाद जो रियलिस्टिक चीजें होती हैं उसके हिसाब से करता है, ना कि जो मैंने भाई मैंने तो अपना इलेक्शन के समय बोला था इंडिया आउट तो इंडिया को आउट ही करना है, ऐसे नहीं चलता। इन्होंने आते साथ, क्योंकि नॉर्मली अभी तक जो भी प्रेसिडेंट बना है maldives में, वो सबसे पहले इंडिया आके, इंडिया के वजीर आजम मतलब अपना प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट जिससे भी मिलना हो आके मिलता है। इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक तो बोला कि अपने ट्रुप्स बाहर करो, दूसरा सबसे पहले ये गए टर्की, अब उसके बाद उसके बाद पहुंच गए चाइना। तो it does not send the right signal, जबकि आपको पता है कि आप अपनी हिस्ट्री भूल गए हो। अब जो एक हम बात करें, इनका जो मेजर जो इनका जो रेवेन्यू अर्निंग सिस्टम है, लगभग 30% of the revenue comes from trade, मतलब सॉरी जो जो अपने ट्रैवल टूरिज्म के थ्रू आता है। अब टूरिज्म के बीच में लगभग पिछले साल अगर ट्वेंटी, 2023 का अगर हम फिगर्स लें, लगभग 18 लाख जो लोग आए थे यहाँ टूरिस्ट, उसमें 2 लाख से ऊपर अगर टूरिस्ट जो थे तो वो सबसे पहला नंबर इंडिया का था और उसके बाद नेक्स्ट रशिया का, और 2 लाख से थोड़ा नीचे चाइना का। यानी कि इंडिया, रशिया और चाइना का जो है टूरिस्ट जो यहाँ आया है वो लगभग 1/3 जो है of their tourist came from here.
अब 11% टूरिस्ट जो है हिंदुस्तान से आ रहे हैं, अगर उसमें से आधा भी कम हो जाता है तो पूरी इकॉनमी को, जो कि वैसे ही बड़ी फ्रेजाइल है, बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करता है। ऐसे के बीच में आप अपने इमीडिएट नेबर, जो आपको हमेशा तत्पर तैयार रहा है हेल्प करने के लिए, it does not behove a responsible leadership to do that. अब जब इन्होंने ये किया तो एक सेंटिमेंट, जो कि आपने सबसे पहले स्लाइड में हमारे प्रधानमंत्री जी की फोटोग्राफ देखी है, वो सिर्फ अपने देश को प्रमोट करने गए थे, अपने देश, लेकिन क्योंकि एक इन्होंने जब रूलिंग पार्टी एक नेगेटिव सेंटिमेंट वो प्रमोट करती है अपने देश में, तो उसका हुआ ये कि कुछ एडवर्स कमेंट्स आए। जब वो एडवर्स कमेंट्स आए तो उससे एक ये माहौल गलत हो गया। जब ये माहौल गलत हुआ, अब उसके बाद मोदी जी दोबारा चाइना को भागे हैं, लेकिन उससे कुछ होने वाला नहीं है। उसका नेट रिजल्ट क्या हुआ है कि अभी 4 महीने इनको पावर में आए हुए नहीं, माले में मेयर की इलेक्शन हुई और मोइजी खुद 12 साल से मेयर थे, तो इसका मतलब उनकी पार्टी पीपल नेशनल कॉन्फ्रेंस वो वहां पे पावर पे थी। लेकिन अब जब इलेक्शन अभी पिछले हफ्ते जो हुए हैं, क्योंकि अब क्या हुआ कि जब टूरिस्ट आना बंद हुआ और लोकल पॉपुलेशन अफेक्ट होनी शुरू हुई, तो उन्होंने रियलाइज किया कि भाई इंडिया के साथ दुश्मनी लेके कोई फायदा नहीं है। तो अब जो, अ, इनकी, अ, जो मालदीव, अ, की जो, अ, क्या कहते हैं, जो ऑपोजिशन पार्टी है जो पावर में थी अभी तक, उनका कैंडिडेट 5000 से ऊपर वोटों से जीता, जबकि जो नेक्स्ट कैंडिडेट को सिर्फ 3000 के आसपास वोट मिली, जो मोइज़ू का कैंडिडेट। तो आप ये देखिए कि, अ, एकदम पिछले 3-4 महीने में ही लोकल पॉपुलेशन को समझ में आ गया कि हमारे को जो है एक गलत राह दिखाकर प्रेसिडेंट मोइज़ू पावर में आए हैं। और इस समय जो maldives में जो इस समय जो हाल चल रहा है वो ये है कि people have already become anti President Muizzu and opposition is now looking at an opportunity to bring down this man because he has behaved in a very irresponsible manner. So I hope you understood कि हमारे रिलेशन जो है टेम्परेरीली डाउन हुए हैं and there is a very high likelihood it, it can again revert back to what it was couple of months back. क्योंकि हमने इनको देखो, कहते हैं गीदड़ की मौत आती है तो वो शहर को भागता है, और जब किसी शहर, अ, मतलब किसी देश का जब डाउनफॉल का टाइम आता है तो वो जाके चाइना की गोदी में जाके बैठ जाता है। इनको शायद हिस्ट्री इनको मोइज़ू जी को नहीं समझ में आई। श्रीलंका गया चाइना के पास, उसका बेड़ा गर्क हो गया। पाकिस्तान का तो बेड़ा गर्क हो ही रहा है। नेपाल भी कुछ समय चाइना की तरफ जब भागने लगा, उनका भी सत्यानाश होना शुरू हो गया। क्यों? क्योंकि जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर जो चाइना बिल्ड करता है वो सारी मैन पावर से लेके हर चीज अपने देश से लेके आता है, लोकल पॉपुलेशन को उसका कोई फायदा नहीं होता। जबकि इंडिया जब वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहा था तो बेयर मिनिमल जो ऊपर का जो, जो है मैनेजिंग वाला जो स्टाफ था वो बाहर से, हिंदुस्तान से आ रहा था, नहीं तो मैक्सिमम एम ये था कि भाई लोकल पॉपुलेशन इन्वॉल्व हो और उनको बेनिफिट हो। तो अगर सारा बाहर से आएगा तो उसके बीच में मालदीव जो है उसको लोकल पॉपुलेशन को कोई बेनिफिट नहीं होगा, और अगर उनको लोकल पॉपुलेशन को बेनिफिट नहीं होगा तो वो maldives एक दिन वैसे ही इसी इनके कर्ज से ही डूब जाएगा। तो I hope you understood what relationship is all about and how responsible, uh, a national leader has to be, and we must understand what happens in international relations. Thank you.
क्या आप भी एस्पायर करते हैं इंडियन आर्म्ड फोर्सेस में ऑफिसर पद पर सिलेक्शन पाने के लिए? अपनी मंजिल को आसान बनाएं Centurion Defence Academy के साथ वह हिस्सा बने हमारे माउंटेन ऑफ सिलेक्शंस का। Screening test, psychology test, personal interview, GTO, conference, CPSS का कंप्लीट गाइडेंस एवं इंडिविजुअल एंड पर्सनलाइज्ड फीडबैक ले इंडिया के most trusted and favourite SSB panel mentor से और इंश्योर करें अपने रिकमेंडेशन एंड सेल्फ कॉन्फिडेंस को अपनी अपकमिंग SSB के लिए।